हलो एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू आल तो टुड़े संडे और संडे को आपका होता है क्विज तो आज आपका क्विज सेशन है जनरली हमारा इसी टाइम पर करन्ट अफेर की क्लास होती है लेकिन संडे को हम क्विज रखते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस होती रहे जिस तरीके से एक्जाम पैटर्न है उस तरीके से आप तेजारी करते रहे हैं आज की संडे की जो क्लास है उसको हम special class के form में भी कवर करेंगे 10 वजे 10 अम पे special class के form में आप मुझे कवर करेंगे लिंक अल्रेडी टेलीग्राम पर शेयर है वो free class है उसी link पर क्लिक करके आप enroll कर लीजी और 10 वजे मुझे plus platform पर जोइन कर सकते हैं use the code RBLIVE to get this pre-class access शुरू करेंगे पहले question से try to answer के सारे बच्चे कोशुश करेंगे comment section में answer करने की the global south यह एक term काफी जाधा news में है अलाकि means के लिए इंपोर्टेंट है प्रिलिम्स परस्पेक्टिव में भी थोड़ा सा ध्यान रखें किया मतलब है इसका the global south is a term often used in international relations global south includes क्या क्या कौन कौन से countries इंक्लूड कर रहा है यह कुछ option आपको दिये गए है इंडिया चाइना ऑस्ट्रेलिया जपान कौन से country इसके इंदर आपके include होंगे what should be the answer क्या answer होगा global south की अगर हम बात करें कई बार यह term use में आती है पहले third word countries word use होता था लेकिन अभी यह term use में आ रही है और इसकी अगर हम बात करें आंसर की तो इसमें be correct answer जाएगा be is the right answer be is the right answer be is the right answer क्यों क्योंकि global south का मतलब geographical south से हम नहीं ले रहे हैं ठीक है global south को अगर आप इस map में देखेंगे जैसे यह branded line है तो यह बता रही है ऐसे देश जो की काफी सारे social economic parameters पे टेक्निकल जो उनकी टेक्निकली सेंस में अगर हम बात करें तो ऐसे देश जो की developing phase में रहे काफी सारे characteristics इसमें सिमिलर हैं जनरली आप देखोगी यह वो देश हैं जो कभी न कभी colonized रहे ओके यहां पर development related challenges रहे हाला कि अभी चाइना जो है काफी उपर जा चुका है इंडिया भी काफी अच्छा कर रहा है लेकिन यह जो देशों का समूँ है इसमें Australia excluded है Japan is not a part of this global south Japan Australia जैसे जो developed nation है वो आपके global north का part है ठीक है तो इस question को बड़े असानी से आप कर सकते हैं यह कोई difficult नहीं है बट concept आप ध्यान रिखेगा इंडिया एंड चाइना बोट अव दीज ओके इस आपका global north का पार्ट होगा ग्लोबल नॉर्थ का पार्ट होगा जो जनरली डवलोप नेशन है इंडिस्टलाइज नेशन है उसकी हम बात करें सेकिंड कॉस्टन पर आ जाते हैं दो statement आपको दिये गए हैं patent evergreening is a strategy patent evergreening is a strategy of getting multiple patents that cover different parts of the same product fine section 3d of the patents act इंडिया का patent act है उसका कुछ इनोंने section mention किया है that does not allow the evergreening of patent क्या इंडिया का patent act evergreening of patent को allow नहीं करता है और उसमें भी ये section का जो लिखा है वो सही है दो statement है क्या है सही है और क्या second statement first statement का explanation भी है या नहीं है take your time try to make this correct इतना difficult नहीं है patent अभी चर्चा में थे especially secondary patent की भी चर्चा थी primary patent, secondary patent उस context में भी हमने discuss किया था patent evergreening क्या होता है दो जिन बच्चों को नहीं पता patent का मतलब पहले इसका मैं answer बता दूँ what should be the answer B is the correct answer both the statements are correct B is the correct answer दोड़ों statements है यह है लेकिन first statement का correct explanation यहाँ पर यह नहीं है patent का मतलब होता है मान लिजे किसी company ने कोई नई दवा बनाई नई दवा बनाई है लाखो करोड़ रुपे खर्चा करके बनाई है अब company वो दवा बनाती है उसको market में बेचती है मान लिजे उसी company की दवा को copy करके 10 company और बेचना शुरू कर देती है तो सारी company ने दवा बनाई सारी मैनत उसकी और फायदा सब उठा रहे है तो next time वो इतना खर्चा नहीं करेगी दवा बनाने पर इसलिए जो इस तरह की intellectual property होती है मतलब creations of mind जैसे यहाँ पर दवा पर हमने patent दिया उसी तरह से कोई बुक लिख रहा है music composition उस पर copyright दिये जाते है तो यह intellectual property rights दिये जाते है उसी का एक form है patent तो company को दवा company को जब patent मिल गया है तो कई बार वो क्या करते है same product के दूसरे aspect बे भी patent लेने की प्रियास करते है यह कहता कि वो उनका जो exclusive right हो के वल उनहीं का वो right है उस दवा को बनाने का और extend हो जाए और वो ज़्यादा मुनाफ़ा कमा सके तो इस practice को कहा जाता है patent ever greening और generally यह जो है एक negative sense में जुड़ी हुई टर्म है जहाँ पर company आपनी मुनाफ़ा बढ़ाने के लिए in general most of the cases में देखा जाता है कि वो patent ever greening की तरफ indulge होती है भारत का जो patent active उसका section 3D है यह ever greening को allow नहीं करता है यह कहता है अगर genuine अगर वहाँ पर कुछ addition है अगर आपने उस product के अंदर जिस पर already patent है वहाँ पर कुछ ऐसा addition किया है जिससे उसके अंदर कोई ज़्यादा efficiency या कुछ नई ही qualities उस product की निकल के आ रही है तब तो आपको patent देंगे otherwise आपका patent extend नहीं होगा तो यह एक तरसे ever greening of patent को रोक रहा है और दोने statement सही है patient के हितों को ध्यान में रखते वे किया ज़रा है इसमें आप ध्यान रखेंगे जो generally हम ever greening की बात करते हैं उस context में secondary जो patents फाइल किये जाते हैं उनका role बहुत ज़्यादा है दो तरह के patent होते है primary patent जो है वो तो active ingredients पे दिया जाएगा फिर क्या होता है जब तक आपका patent चल रहा है तो पेटेंट खतम होने वाला होता है कई बार company जो है उसके दूसरे product के दूसरे aspect पे in the form of secondary patent के form में ले के आती हैं जैसे अगर आप देखोगे different doses form different aspect of the active ingredient production method derivative pharmaceutical composition ये जो different aspect है इनके उपर patent लेने का परियास किया जाता है और इसको कहते है secondary patent जिसको evergreening of patent से जोड़ के देखा जाता है recently news में था क्यों था क्यों था क्यों था कि Johnson & Johnson की एक drug है I think beta-quinoline है जो TB के अंदर काफी कारगर होती है उस पे ये patent extension का चल रहा था तब ये चर्चा में था तो इसको थोड़ा ध्यान रखें ये topic mains के लिए भी बहुत important है answer क्या जाएगा B जिन बच्चों का सही है वो correct है section 3D की हमने बात कर ली है चलिए आगया हैंगे which of the following are included in the nine recorded species of the vultures इंडिया में 9 species हैं recorded वल्चर्स की 9 species इंडिया में record है तो ये कह रहा है कि कौन-कौन सी species इंडिया में include है Egyptian Vulture, Great Yellow Headed Vulture, Oriental White-backed Vulture, Eurasian Griffond तो इंडिया में कौन-कौन से include होंगे try to answer ये थोड़ा सा रटने वाली चीज हो गई बढ़ हमने पढ़ा हुआ है अभी recently news में था I will give you the reference इस context में था कौन-कौन सी होंगी नो जो वल्चर की species हैं उन में से कौन-कौन सी होंगी अब कुछ बच्चे जिनका नहीं पढ़ा हुआ है बोजे दिमाख लगाएंगे कि Egyptian Vulture है तो Egypt के अंदर होना चाहिए इंडिया में नहीं होगा यूरेशियन है तो ये यूरोप में होगा इंडिया में नहीं होगा जैसा Turkey Vulture है ठीक है तो देखो मैं यहां बताऊं Egyptian Vulture है इंडिया में मिलता है 9 recorded species में है greater yellow headed Vulture जो होता है इसका head और वो जो सिर देखोगे जोड़ा yellow color का है तो ये US की आपकी species है यूएस में major 3 Vulture species आ रही है इसमें से एक ये है तो second well आपका wrong हो गया ये इंडिया की species में record नहीं है oriental wide-backed Vulture है इसी के conservation को लेके बहुत positive news सामने आई थी कि इनको पहले जो है nesting इनकी करवाई फिर wild में इनको छोड़ा गया तो वो एक बहुत positive गया और इंडिया मिल रहा है यूरेशन ग्रिफन भी इंडिया में मिल रहा है तो चार species आपके सामने oriental wide-backed Vulture की बात करें इसकी population 99.9% से decline कर गई थी 99.9% से overall जितनी भी तो इसमें आंसर जाएगा C जितनी भी Vulture population है सब negatively प्रभावित हुई क्योंकि जो एक anti-inflammatory drug जो देते हैं pain killer की रूप में declofenic sodium वो जब cattle में दी जाने लगी और जो Vulture होते हैं ये क्या करते हैं cattle या जो kerakas होता है dead bodies उन पे feed करते हैं ठीक है इनको squenger भी कहा जाता है तो जब ये वो खाने लगे तो इनका जो system है kidney उसको metabolize नहीं कर पाती और फिर इनके अंदर इनका जो neck dropping होने लग गई nervous system fail हो गया और death होने लग गई हमने देखा कि 90s के अंदर अंदर देखते देखते कुछ सालों में 97% और कुछ species की जैसे oriental wide bag culture है 99.9% तक इसकी population down गई इनको maximum protection है schedule 1 wild life protection act के अंतरगा चीक है कौनसी नोई species है वो देख लेना oriental wide bagged है long build, okay slender build himalian, red headed, Egyptian bearded, sineros and eurasian griffon ये 9 species हैं जो इंडिया के अंदर recorded हैं इन में से चार जो है critically endangered हैं including this oriental वाला पिर एक endangered और near threatened के अंदर आ रही है भारत सरकार ने plan launch कर रखा है 2020-25 के लिए के वल्चर action plan है वल्चर के लिए dedicated restaurant dedicated इनके conservation center जैसे जटायो conservation center breeding centers ये बनाये जा रहे हैं आगे आ जाते हैं consider following statement about the western guard psychological expert panel also known as गडगिल commission गडगिल commission के बारे में कुछ पूछा है, गडगिल commission की report हलागी पुरानी है लेकिन काफी ज़्यादा चडचा में अभी रही है क्या कहरे है ये गडगिल commission the report recommended classifying 33% of the western ghat spread over 6 states into ecological sensitive zone क्या इसने जो western ghat 33% one third area है उसको ecological sensitive zone में declare करने का recommendation दिया, क्या इसने recommendation दिया कि जितने भी zones होंगे वहाँ पे कहीं पे भी sage नहीं बन सकता है special economic zone नहीं बन सकते है क्या जितने भी area होंगे है वहाँ पे कोई भी नया station, नया hill station वहाँ पे allow नहीं होगा कि कोई नया hill station develop कर दिया है तो ensure the conservation of the western ghat पताइए क्या होगा, अभी आपने देखा होगा महारास्टरा में रतनागिरी में landslide हुए थी उसके बाद से गडगिल कमिशन की report news में है, बहुत important है prelims के context में इस तरह से कुछ भी पूछ सकता है major recommendation ध्यान रखो case study में भी help करेगा और means में भी पटाफ़र से answer करना start कीजिए take your time and try to answer what should be the answer ये जो report थी गडगिल कमिशन की इसने क्या किया लगभग 60% से भी ज़्यादा जो एरिया है more than 60% एरिया है around 64% something 60 plus percentage एरिया जो है इसको इसने कहा कि ये को जो sensitive zone है इसमें रखा जाएगा और इसी लिए और बहुत stringent provisions recommendation दी कि आप यहाँ पे कोई भी sage नहीं बना सकते कोई नया hill station नहीं बना सकते plastic पूरी तरह से ban है कोई भी genetically modified crop है वो ban है ये सारी recommendation ठीक है तो ये second और third तो आपकी सही है लेकिन ये जो 33% वाला है ना this is not correct क्योंकि इसने 60% से उपर का दिया तो first statement wrong है because of this 33% criteria इवन कस्तुरी रंगन रिपोर्ट जो इसके बाद आई थोड़ा balance करने के लिए उसने 37% जो है declare किया था first गलत हो जाएगा क्योंकि 60% प्लस एरिया ये declare कर रहा है you will see कि around 64% ठीक है और 3 category में ecologically sensitive जो और 1, 2, 3 कर रहा है उसमें अलग-अलग category के इसाब से अलग-अलग activities allow की जाएंगी first गलत हो गया दो सही है आपके be is the correct answer ठीक है चलिए आगया जाएंगे environment से आपका question रहा ये major-mejor recommendation आपके लिए यहाँ पर mention कर दी है इस report को गड़गिल कमिशन की जो report है इसको बहुत ज़्यादा environment friendly माना गया कि बहुत ज़्यादा environment friendly है और development का ध्यान नहीं रख रही है इसलिए इसको accept नहीं किया गया और फिर कस्तूरी रंगन रिपोर्ट आई जिसने कहा थोड़ा सा relaxation यहाँ पर दिया और कहा कि नहीं 64 परसेंट की जगे जो है आप 33-37 परसेंट जो एरिया है उसी को protection के अंदर लेंगे eco sensitive एरिया के रूप में कि आपके western guards दिखाई दे रहे हैं मैप पे इंडिया का मैप है ओके western guards आगे आते हैं पॉलिटी का यह question है इन statement दिये गए हैं article 75-3 of the indian constitution okay specify that the council of minister are collectively responsible to the president of india second statement and no confidence motion is a parliamentary motion that demonstrates to the head of a government that the elected parliament no longer has confidence in the council of minister no confidence motion can only be introduced only be introduced in the loksabha not in the rajasabha you have these three statements try to answer simple है ज्यादा difficult इसको नहीं माना जाएगा no confidence motion अभी recently जो है opposition no confidence motion लेके आया सरकार के अगेंस्ट में मनीपूर वाइलेंस वाली जो चर्चा है उसके context में आर्टिकल 75 में definitely इस चीज का mention किया गया है रेफरेंस दिया गया है लेकिन जो collective responsibility होती है council of minister की जो सरकार चुनके आई है उनकी collective responsibility होती है लोग सबा के लिए लोग सबा क्योंकि वो elected जो representative है उनका chamber है वो जन परतिरिंदी जनताने direct उने हैं ठीक है जाता है तो सरकार गिर जाती है अगर आपके पास बहुमत नहीं है तो वो के अवल लोग सबा में लाया जा सकता है तो पहला statement तो गलत हो गया क्यों क्योंकि प्रसिडेंट आफ इंडिया नहीं आएगा लोग सबाएगा second statement is right this is basically the definition of no confidence motion third statement is also right okay because it can be introduced only in the लोग सबा the reason being कि लोग सबा में ही directly जो elected representative है वो आ रहे तो राज्या सबा के पास वो प्रिरोगेटिव वो अधिकार नहीं है कि वहां पे जो मेंबर से उनके बहुमत के अधार पर सरकार बने या गिरे तो इसमें दो statement correct होंगे जिन बच्चों का B answer है this is correct okay B is the correct answer आ गया जैते context मेंने बता दिया अभी recently जो है no confidence motion लाया गया था full reserve banking पे कुछ statement है economy से question आ गया है आपका कि रिट था कॉस्ट्टन एंड राइट वांसर कि इन स्टेट्मेंट है होप अपने पढ़ लिया होगा दुबारा से मैं एक बार देख देता हूं system of the banking ये full reserve banking के बारे में पूछ रहे है full reserve banking ठीक है full reserve banking में अगर आप देखोगे this is a system system of banking where banks are not allowed to lend out the money they receive from the customer generally क्या होता है bank के अंदर आपने पैसा जमा किया bank क्या करता है आपने 100 रुपे जमा किया तो bank कुछ हिस्सा रखता है let us say कि 20 रुपे 30 रुपे 30% whatever it is वो रखेगा बाकी loan के रूप में देगा अभी तो पैसे कमाएगा आपको ब्यास दे रहा है 2% का आपके deposit पे और अगर किसी ने loan लिया है उससे 10% ले रहा है तो यह जो gap है 8% we call it spread this is the profit of the bank so generally this is how the bank in general work okay we call it fractional okay reserve banking something like this इसमें full reserve banking नहीं है तो full reserve banking में क्या होगा अगर जो depositors है जैसे मेरा पैसा है अगर वो demand deposit है मतलब saving account या current account में है तो bank उसको जो है land नहीं करेगा loan के रूप में नहीं देगा loan के रूप में कौन सा दे सकता है time deposit वो दे सकता है मतलब मैंने रख दिया FD करा दी 5 साल के लिए या फिर 2 साल के लिए उसको lock in period में रखा वो पैसा दे सकता है तो पहला जो है यह partial सही है statement लेकिन overall देखोगे इसमें गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें time deposit को भी जोड़ दिया अगर मैं यहां से time deposit हटा देता हूँ तो यह सही होगा लेकिन time deposit है तो पहला statement गलत हो गया क्या होगा full reserve banking में आपने अगर current account saving account में कुछ भी पैसा डाला है तो bank पूरा का पूरा उसको अपने पास रखेगा उसको आगे loan के रूप में नहीं दे सकता है fine banks are prohibited from creating the loan without actual cash in there अब bank अगर दे रहें loan एक तो time deposit पे loan दे सकता है लेकिन loan दे भी रहा है तो वहां पे आपको creating loans without actual cash in their vaults to back these loans तो इतना ही उनको cash के रूप में रखना पड़ेगा जितना loan के रूप में आगे दे रहें तो यह एक condition होगी तो bank run जैसी इस्तती इनको face नहीं करनी पड़ेगी कि सारे depositors एक साथ भी पैसे लेने आ गए तो अभी जो banking व्यवस्ता है हमारी उसके अंदर तो bank fail कर जाएगा bank bank run की स्तती बन जाएगी तभी तो RBA कहता है सबको एक साथ नहीं निकाल सकते इतना पैसा ही नहीं लेकिन इस वाले full banking full reserve banking system में ऐसा नहीं होगा bank run की स्तती से बचाव रहेगा तो यह second statement सही है banks में charge fees from the depositors क्योंकि depositor को service दे रहे हैं generally क्या होता है हमने bank में पैसा डाला saving account में तो bank हमें ब्याच देता है ठीक interest देता है हमें पैसे देता है यहाँ पर उल्टा होगा full reserve banking में वो सकता है कि charge किया जाए सामने वाले से आपने पैसा डाला हो सकता है आप ही से bank पैसा ले ले क्योंकि bank कहेगा देखो मेरे को इससे कोई कमाई नहीं हो रही है मैं आपको service दे रहा हूँ आपके पैसे को सुरक्षित रखके आप जब चाहें तब वो पैसा निकाल सकते है so I am providing you some service okay that's why I can charge so there is a possibility third statement is also correct so in this case second and third statements are correct B is the correct answer ठीक है आगया समझ में और यह concept full reserve banking का समझ आगया इंपोर्टेंट है इसी तरह से प्रोलिम्स में आपको question पर किये जाते हैं तो try to be aware about these kind of things ठीक है और आगे question पर है उससे पहले मैं बता दूँआ संडे वाली class है उसको हमने special class के form में रखा है special class का link comment box में भी आपका pin है वो free class है उसको आप join कर सकते हो unlock code use करना है R-B-L-I-V-E यह code use करके आप मुझे कर लेना जैसे यह class end होती है उस link पे click करके enroll कर लेना class में so once the class goes live you will get the notification अंडे वाले current affair वहां करते हैं चलिए union government has launched मेरी माटी मेरा देश यह campaign अभी भारत सरकार ने लांच किया है the campaign includes the activities related to यह campaign जो है किस-किस तरह की activities को include कर रहा है awareness on the amratkaal remembering the unsung heroes martyrs of the locality soil water collection from gram pancayad adoption of the punchpran pledge difficult नहीं है इसके बारे में आपने सुना होगा मेरी माटी मेरा देश campaign cover भी किया है हमने जो आपकी daily news analysis class होती है इसी समय morning में जिसमें हम Hindu Indian Express को cover कर रहे हैं वहाँ पे topic cover हुआ है और अभी कुछ दिन पहले ही हुआ है तो आपके लिए easy रहेगा you can definitely answer मेरी माटी मेरा देश campaign है अगस्त के अंदर इसको वह किया जाएगा तो जितनी भी जो पंचायत है ब्लॉक लेवल है वहां से जो मटी है water है वो collect किया जा रहा है आसपास के लोगों में awareness create की जा रहे है कि आपके जो heroes हैं ठीक है जिन्नोंने contribute किया है जो शहीद हैं martyrs हैं जिन्होंने देश के लिए अपनी जान दी है या फिर protect किया है लोगों को उनको याद किया जाए ओके this collection is there gram pancati नहीं block level से और यहां से भी है पंच प्रांट pledge है जिसके अंदर जो है पांच major कीजे हैं जिसको आप कर रहे हो कि हम इस तरीके से करेंगे हम अपनी duties का ध्यान रखेंगे वगरे वगरे अम्रत काल है जहां पर हमारा जो है यह अम्रत काल माना जा रहा है मतलब अभी हमारे 75 years पूरे हो गए आजादी को सो साल आजादी को पूरे हो जाएंगे 2047 में 1947 से अभी तक तो यह जो पीछे 20 साल है यह जो 25 years है यह जो 25 years का टाइम है इसको माना जा रहा है अम्रत काल तो उसकी awareness भी है तो चारो statement सही है D is the correct answer ओके पंच प्रांट pledge के अंदर आपका क्या आ रहा है goal of developed India unity sense of duty वगरे वगरे है तो ओल फॉर और करेक्ट डी इस दक राइट आंसर कंसिडर फॉलॉइंग स्टेट्मेंट्स यह फिर एकनॉमी से आपका आ गया है कि आफ्टर कोविड नैंटीन पेंडेमिक इंडिया एक्सपोर्ट ऑफ बास्मती राइस यह question पढ़के आंसर करने की कोशिश करें ओके झाल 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 आपने कर दिया होगा तोपिक है वहाँ से आपका कॉश्चन आ रहा है लेकिन यह इस नहीं है अगर हम इस कॉश्चन को देखें हैं इस इस नाट एजी कॉश्चन क्यों हो क्यों कि थोड़ा सा फैक्च्वल है यह कहा रहा है कि COVID-19 pandemic के बाद में इंडिया का जो बास्मती राइस एक्सपोर्ट है यह ज्यादा हो गया है नॉन बास्मती राइस के comparison में जबकि उल्टा हुआ है इंडिया के नॉन बास्मती राइस का जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ गया है पिछले पांसा सालों में यह बढ़ा है पहले स्टेट्मेंट क्या होगा गलत हो जाएगा USA is the largest importer of India's non-bashmati water white rice इंडिया का सबसे वड़ा जो importer है वो है नेपाल followed by the some African countries I think Madagascar is there तो यह second statement भी गलत हो गया क्योंकि USA largest importer नहीं है इंडिया के non-bashmati rice का और आपने देखाओगा जब इंडिया ने अभी रिसेंट्ली बैन किया था क्या कर दिया था एक्सपोर्ट बैन कर दिया था वो सारी varieties का बैन नहीं किया है वो केवल non-bashmati rice वाले जो वराइटी है इसी को बैन किया है तो यह statement भी गलत है इसमें गलत जा रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखेगा हो सकता है कुछ बच्चों ने किया हो इजी लगा हो वो इसलिए कि अभी रिसेंट्ली हमने डिसकस किया था क्यूंकि इस पर काफी ज़्यादा चर्चा थी हिंदू में लंबा चोड़ा आर्टिकल था तो यह आप यहां रखें यह ट्रेंड है सबसे ज़्यादा पैरा बॉयल्ड राइस जो है यह एक्सपोर्ट हो रहा है मतलब राइस का जो हसक है उसकी के साथ उसको पार्चिली बॉयल ड्राई करके दे रहे हैं फिर आपका सेकिंड पे नौन बास्मति राइस आ गया है क्वांटिटी ह है यह लाग टन के अंदर ठीक है और यह जो टॉप इंपोर्टर से इंडिया के नौन बास्मति रहा इसके तो आप देखेंगे नेपाल पहले पर मेडागासकर बैनीन मलेशिया यूए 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 से जो है जिसको कह रहा है लार्जेस्ट इंपोर्टर ही तो 34 नंबर पे 34 प्लेस पर है ठीक है चलिए आगे मूव करेंगे आठ कॉस्टन हमने कर लिए है नाइंध कॉस्टन पर आ जाते हैं फॉलॉंग सिस्टम फॉलॉंग स्टेट्मेंट तो मैगनिटार्स मैगनिटार के बरामें आपको कुछ दो स्टेट्मेंट दिये हैं अभी हमने रिसेंट लिए किया है मैगनिटार दिसकस किया था पास्ट रेडियो बर्स्ट एफार बी याद आ रहा है इतनी सारी एनर्जी पास रेडियो बर्स्ट के रूप में निकल रही है जितनी सन कई सो सालों में कई हजारों सालों में निकाल रहा है वो ये मिली सेकंड fraction of second में आपका रिलीज कर दे रहा है What should be the answer? सारे बच्चे कर दो इसको Not a difficult one तो गलत होगया मेगनीटार तो निटरों स्टार है पड़ा हुए हुमारा जो जो न्यिटरों स्टार होते है उनमें भी ऐसे मतलब rare होगा जो normal neutron स्टार है उसके comparison में भी 10 times और बहुत क Prix गुणा ज्यादा उसका magnetic जो field है वो रहेगा we call these magnetars इस तरह के neutron star होंगे neutron star होंगे neutron star बनते हैं जो बहुत बड़े star है उनका जब fuel पूरा खतम हो जाता है तो explosion होता है, supernova बनता है उसके बाद जो बन रहा है तो बहां से होगा, तो second statement कर लगता है first is right, तो जिन बच्चों का A answer है, A is the correct answer fast radio burst के context में discuss किया था, FRBs क्या होती है, ये भी ध्यान रखें इनहीं magnetar के द्वारा, जो radio waves है उसमें इतनी energy निकल रही है, fraction of second के अंदर जो बहुत बहुत जाल है तो लिए disaster पे भी काफी चर्चा है कि आप आसानी से कर सकते है Sendai framework for disaster risk reduction It is an international document on the disaster risk reduction which of the following are included in the seven clear targets के लिए है, तो इसमें क्या-क्या include है इसके जो साथ target है, Sendai वाले जपान में एक जगे है Sendai वहाँ पे फाइनलाइज हुआ वहीं से इसका नाम पढ़ा हुआ है तो इसमें क्या-क्या include होगा Substantially increase the number of countries with national local disaster strategies risk reduction strategies loss of the GDP को कम करना international cooperation को बढ़ाना increase the availability, accessibility of early warning system पढ़िए इसको try to answer साथ target है, याद आ रहा है, चार चीज़ों को बढ़ा रहा है, तीन चीज़ों को कम कर रहा है ठीक, international cooperation को बढ़ाने की बात है, सही है ओके गठाने की बात है, GDP से होने वाले loss को, सही है increase the number of countries की वो उनका local, हाँ, अपनी risk strategy हो सही है, substantially increase the availability, access to early warning system, this is also right, ओके और क्या है, ये तो साथ है, चार यहाँ पे mention है, चारों सही है, इसमें और में क्या है, तो D इसमें correct answer D जिन बच्चों का है, सही है, काफी बच्चों ने किया है इसको, ठीक है और क्या होगा, जैसे इसमें mortality जो हो रही है लोगों की जान का जो नुकसान हो रहा है उसको कम करना, critical infrastructure को जो नुकसान हो रहा है, उसको कम करना, ठीक है economic noise, critical infrastructure को नुकसान है के 2005-2015 एड प्रजेंड आपका जो है सेंड़ाइ फ्रेमवर्क है जिसके अंतरगर डिजास्टर रिस्क रिडक्षन के प्रियास ग्लोबल कॉपरेशन को बढ़ाने का प्रियास किया जा रहे है आगे आएंगे कंसिल्डर फॉलौइंग स्टेट्मेंट अबाउट वरड वाइड नेचर वरड वाइड य। बारे में ब Graddle.Wrf पर आपको तीन स्टेट्मेंट दिये हैं रोड वाइड पंत फूर नेचर One of the world's largest conservation organization क्या WWF एक तरका conservation organization है क्या WWF की तरफ से Retend Species की Red List पब्लिश की जाती है हर साल क्या WWF ने लाँज किया है काफी तरह इनिशेटिव जिसमें से एक अर्थ आर भी है अर्थावर Is this the right statement? तीन statement है WWF पे तो देखो WWW वर्डवाइट पो नेचर definitely one of the largest conservation organization है लेकिन ये Red List ये पब्लिश नहीं करता है Red List IUCN करता है IUCN के द्वारा ये Red Data List लाई जाती है कौन सी स्पेशिश को कितना है तो critically endangered, endangered वह बात करते हैं IUCN की Red List Second तो आसानी से अटा दो First आपका सही है ही Third के अंदर क्या है अर्थावर जो है ये 8-9 रहता है और WWF का ही है Initiative उसमें एक गंटे जो है बड़ी जो unnecessary light से उनको बंद करना का कोशिश करते हैं पूरे word में रहता है Second गलत हो गया First और Third सही है तो इसके अंदर जो आपका March के अंदर जो Last Saturday होता है इसमें साड़े आठ से साड़े नो तक आपका अर्थार होता है जिसमें unnecessary lights को turn off करते है मैसेज दिया जाता है तो B is the correct answer और कौन सी report दी जाती है Living Planet रिपोर्ट जो है आगे आजाते हैं Consider the following statement with regard to millisecond pulsars millisecond pulsars are made of electrons they are the most extreme object in the universe with a diameter of about 24 km and this is not an easy statement to get this thing they emit the beams of the radio waves क्या ये radio waves emit कर रहे अगर पढ़ा है तो ही कर पाऊगा otherwise आप इस question को put नहीं कर सकते है इसके लेंग्वेज में थोड़ा सा इस नाट प्रॉपर इन दर सेंस but still अगर हम इसको लेके चलें एक सेंस के अंदर millisecond pulsar जो होते हैं ये एक तरह के neutron star ही है neutron stars ही है ठीक है तो ये जो first statement है ये अपने आप में correct नहीं है तो ये question एक तरह से आप मान लो कि जो star mark वाला question होता है उसमें चला जाएगा तो whether we should keep this statement किस category में रखे हैं बाकि ये third statement से ये radio waves की beams को emit कर रहा है ये ना diameter भी somewhere around this इसको एक बार हटा देते हैं इस question को this is not right millisecond pulsars वाला ये जो caution है इसको एक बार हटाते हैं आगे question पर आते हैं male guard forest male guard forest जो हैं इस पर आपको तीन statement दे रखे हैं इसको थोड़ा लेंग्वेज इसको थोड़ा करेक्ट करता हूं फर्स लाइन जो है उसमें थोड़ा सा करेक्शन है male guard forest forest lies in the जबलपूर डिस्टिक और situated in the जबलपूर डिस्टिक ऑफ मध्यपरदेश इसको थोड़ा करेक्ट करना क्या male guard forest जो है ये मध्यपरदेश के जबलपूर डिस्टिक में situated है पहला क्या ये सत्पुड़ा मेकाल जो लेंड्सकेप है उसका पार्ट है क्या यहां पे कोरकु ट्राइब जो है वो रिसाइड करती है फाइन ते तीन statement आपको दे रखें ये जो question है जिस तरीके का pattern है उस वज़े से difficult हो गया है क्यों क्योंकि पहले option देता था ये पहला statement सही है या दूसरा है अंदर है आपका situated तो पहला statement गलत है बाकी दोनों ये सही जाएंगे आंसर आपका बीच अला जाएगा बीच बहुत निकल के आ रहा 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 है consider following statement about the home revolt, home revolt पे आपको तीन statement दिये है न्यूज में भी था अला कि ये एक देड़ साल पुरानी बात हो जाएगी but still this is the part of your static slaybers as well आपको आना चाहिए a home revolt took place in the Assam region after the first anglo-bermese war पहला जो anglo-bermese war हुआ उसके बाद में a home revolt हुआ असाम में बक्षी जंकबंदू was the leader of this revolt the revolt was against the annexation of territories जो British Empire है उन्होंने जो आसाम में जो territories है उनको अपने कभजे में लिया वो एक reason था क्या वो reason था a home revolt का this is the statement was that the reason of a home revolt what should be the answer बहुत factual है ठीक है especially the second statement is very factual and without knowing the second statement you won't be able to answer the question क्यों क्यों क्योंकि तीनों statement यहां पर वन्टू दे रही है अब थोड़ा सा बैठ जाएगा देखो इसमें first statement जो है कि कहीं आपको पता है first anglo-bermese war के बाद हुआ है तो first statement तो सही होगा इसको अटा देते हैं revolt was against the annexation of territories यह भी सही है this was the primary reason ना कि क्यों यहां पर revolt को था था थर्ड स्टेट्मेंट भी सही है 1-3 होगा या 1-2-3 होगा वो अब यह 1-2-3 देखे भी हमें कोई help नहीं हो रही है क्योंकि तीनों statement आपको आने चाहिए बक्षी जगबंदू was not the leader okay second statement is wrong और बी इसमें correct answer जाएगा जो लीडर थे उनका नाम है गोमदार कोमार के वाज दे लीडर ऑफ टेट पर्टिकुलर सॉम्रीवल्ट अहॉम्रीवल्ट नेक्स एक और question लेंगे मोहनी अट्टम पे आपको statement दिया अटन कल्चर से इस्टेटिक पॉर्शन से intentionally we are picking some questions make sure कि आप इस्टेटिक पॉर्शन को भी अच्छे से करें मोहनी अट्टम developed and remained popular in the state of आंदर प्रदेश okay it is traditionally a group dance performed by the woman and man both after extensive training the 11th century विश्णु टेंपल in टिकोटी थानम और यह जो एकोटेंपल है यहाँ पे क्या यह इनके पोज मेंशन है sculpture के अंदर इन टेंपल में क्या मोहनी अट्टम के पोज मेंशन किये गए हैं क्लासिकल डांस है मोहनी अट्टम fine एको मोहनी अट्टम की अगर हम बात करें यह पहली बात केरल का है यह ना classic one of the eight classical dances आठ जो classical dance उनमेंसे एक है एक तो हो गया मोहनी अट्टम एक और है केरल का classical dance कौन सा है let me know in the comment section ठीक है तो मोहनी अट्टम यह है और इसके अंदर क्या होगा जनरली solo dance है और woman perform कर लिए तो यह group dance जो लिखा हुआ है और जो man भी है जोनों है यह नहीं होगा woman generally in general perform इसको करती रही है solo dance के form में आएगा और third statement इसमें सही जाएगा तो पहला first गलत हो गया second गलत हो गया third सही है only one statement is correct A is the correct answer A is the correct answer A is the correct answer A इसमें सही answer आपका जाएगा ठीक है मोहनी अट्टम की अगर अब बात करेंगे तो इस तरीके से देख सकते हैं इसमें यह है कि Indian mythology से inspired है और इसमें यह था कि जब दो स्टोरी इससे connect हो रही है एक तो जो जिसमें यह था कि अमरत निकाला गया तो वहाँ पे जो असूर है वो भी आया और फिर वो जब अमरत लेने लगे तो फिर लौड विश्नुयान उन्होंने मोहनी अव्तार धारन किया और इस तरीके से वो पूरी स्टोरी पूरानी जो हमारी साइं से रिलेटेट कुछ बेसिक चीजे वह आप ध्यान रखें तो आज के लिए इतना ही 15 कॉस्टन हमने लिये हैं अभी दस बज़े आपकी एक क्लास है जो आज का करन्ट अफेर है वह 10 एम पे हम रखेंगे क्लास का लिंक टेलीग्राम पे भी शेयर ह सब्सक्रिप्शन से आपको फायदा क्या होता है एक बार आपको फीज देनी है उसी फीज में आपका syllabus पूरा हो रहा है unlimited एकसेस है जितने भी एजूकेटर रहा है अगैडमी प्लस पर किसी की भी क्लास कितने भी समय के लिए आप देख सकते हैं इतनी भी बार देख सकते हैं उसी फीज में प्रिलिम्स, मेंस की test series, answer writing evaluation, doubt solving, complete study material आपको मिल रहा है। Use the code rblive to get these extra discounts and personal guidance. जब आप rblive code use कर रहे हैं तो मैं आपको personally guide करूँगा, make sure कि आप rblive code use करें। इसके अलावा आप देखेंगे कि जो बच्चे प्रिलिम्स क्लियर करते हैं next year, तो मेंस तक की preparation उनको unacademy free of post offline एविलेबल कराएगा। प्राइज आपकी fees जो है बढ़ने वाली है, 31 July से तो आप प्लान कर रहे हैं तो पहले ही से पहले ही ले ले, आपकी savings रहेंगी, तीन अगस्ते आपका बैच स्टार्ट हो रहा है, foundation बैच आपका 31 July से चल रहा है, तो कि हिंदी मादियम का भी 10 अगस्ते बैच शुरू हो रह है तो आप अनकेडमी वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सेंगे, तो all for today, don't forget to like this session, have a great day, take care.